हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे Nifty के बारे में। तो दोस्तों आज ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ सितंबर थी, मार्केट्स के अंदर एक बहुत बढ़िया मूव आज एक्सपेक्टेड था, शुरुआत भी इस प्रकार ही होती हुई देखने को मिली, बट बाज़ार फिर समय के साथ आपको नीचे आते हुए देखने को मिले और बाज़ार कह सकते हैं कि यहाँ पर फिर से एक फ्लैट क्लोजिंग देते हुए देखने को मिले, फ्लैट टू नेगेटिव क्लोजिंग देते हुए देखने को मिले। आज मार्केट लग रहा था कि बढ़िया कर सकता है, लेकिन फिर से वही ये सत्रह हज़ार का लेवल के आसपास आते से ही बाज़ार में हमेशा जो सेलिंग प्रेशर दिखता है वो दिखता गया। आज बाज़ार एकदम से तो नीचे नहीं आए, बट धीरे धीरे करके दोस्तों आपको जो सारे गेन्स थे वो गिव अप करते हुए देखने को मिले। 16993 पे दोस्तों बाज़ार आज ओपन होता हुआ देखने को मिला, 17026 का आपको देखने को मिलेगा बाज़ार का आज का हाई था और 16788 का लो, सोलह हज़ार सात सौ अस्सी नब्बे के आसपास का देखिए जो लो बनता हुआ देखने को मिला, वहीं कहीं क्लोजिंग भी आप, आपको आती हुई देखने को मिली। अब क्लोजिंग नीचे क्यों आई, इसके पीछे का रीज़न आपको इस वीडियो में बात करेंगे हम। एंड अपने आप में देखिए कल बहुत इंपॉर्टेंट डे है, because कल आपको RBI का जो है RATE HIKE होता हुआ देखने को मिलेगा। RBI की तरफ से आ, कल जो है RATE HIKE किया जाएगा। मोस्टली 110% की RATE HIKE तो होने वाला है, लेकिन कितना RATE HIKE होता हुआ देखने को मिलेगा वो सबसे बड़ा क्वेश्चन है, जो बाजार के लिए अपना आप में एक बेहद बड़ा खतरा भी आपको रहता हुआ देखने को मिल सकता है। तो सब कुछ इस वीडियो में आपको पता चलेगा। तो डेफिनेटली फ्रेंड्स अगर आप चैनल से पहली बार जुड़े हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आ, ये वीडियो आपको बाद में पूरा देखने के बाद बढ़िया लगे तो डेफिनेटली लाइक करके भी ज़रूर जाइएगा। तो अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले तो Nifty के बारे में। तो सबसे पहली बात तो आज थी दोस्तों मंथली एक्सपायरी। अब मंथली एक्सपायरी थी तो डेफिनेटली देखिए ट्रेड्स इसी प्रकार से कटते हुए देखने को मिलते हैं। और मंथली एक्सपायरी में बेसिकली ये भी कहा जाता है कि हाँ मोस्टली देखिए मार्केट जो रहते हैं वो आपको डाउन साइड रहते हुए देखने को मिलते हैं। लेकिन आज पहली बार या फिर कह सकते हैं कि बहुत कम बार ही हमको देखने को मिला, पहली बार तो नहीं, लेकिन मंथली एक्सपायरी में हमेशा बड़ा मूव आता है, या तो नीचे की साइड या तो ऊपर की साइड। आज अगर आप देखेंगे तो बाजार एक फ्लैट ट्रेड किया, हाँ ज़रूर ऊपर से एक बड़ी गिरावट आपको देखने को मिली, लेकिन ओवरऑल दोस्तों यहाँ पर हम बहुत ज़्यादा भी नीचे गिरते हुए देखने को नहीं मिले। यानी ये ऐसा नहीं हुआ कि हम सोलह हज़ार सात सौ के लेवल को नीचे में तोड़ दिया, जैसा कल को हमने बात किया था कि सोलह हज़ार सात सौ पचास के आसपास मार्केट सपोर्ट लेने की कोशिश करेगा, और आज आपको देखने को लगा सोलह हज़ार सात सौ पचास के बाजार इर्द गिर्द ही रहा, लेकिन उस लेवल को ब्रेक एक बार भी नहीं किया। ये साफ-साफ अच्छी बात आपको देखने को मिली। अब दोस्तों कल का दिन इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि कल आपको RBI की तरफ से RATE HIKE होता हुआ देखने को मिलेगा। अब ये किसी को नहीं पता कि देखिए कितना RATE HIKE होता हुआ देखने को मिल जाएगा, बट ये माना जा रहा है कि पैंतीस से पचास बेसिस पॉइंट के लगभग जो है वो RATE HIKE RBI की तरफ से होता हुआ देखने को मिलेगा। अब पैंतीस से पचास बेसिस पॉइंट अगर RATE HIKE होता हुआ देखने को मिलता है तो इसके ऊपर बाजार के क्या इफेक्ट पड़ेंगे, ये अपना आप में एक बहुत बड़ा क्वेश्चन रहेगा जिसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। लेकिन सबसे बड़ी बात दोस्तों क्या है कि सारे ग्लोबल बैंक्स जो है वो आपको यहाँ पर RATE HIKE करते हुए देखने को मिला है, भले वो फेड की हो ना हो यानी यूएस के, भले वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा ईसीबी यानी यूके के, कनाडा के, आपको हर जगह दोस्तों यहाँ पर RATE HIKE होता हुआ देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर RATE HIKE ऐसी कोई बहुत बड़ी बात नहीं होने वाली जो हमारे इंडिया में हो रही है, ये पूरा ग्लोबली आपको होता हुआ देखने को मिला है। लेकिन ये ज़रूर कि दोस्तों जो RBI है अगर कल 50 बेसिस पॉइंट से ऊपर निकल गया RATE HIKE करने के समय, तो बाज़ार मान के चलिए आपको बहुत तेज़ी से नीचे आता हुआ देखने को मिलेगा। और अगर पैंतीस से 50 बेसिस पॉइंट के लगभग अगर बाज़ार में आपको RATE HIKE आती हुई देखने को मिलती है तो बाज़ार के लिए इतनी बड़ी कोई चिंता की बात नहीं रहेगी। ये बात सबसे इंपॉर्टेंट है। सी कल RBI का जो RATE HIKE होता हुआ देखने को मिलेगा वो डेफिनेटली हम कवर ज़रूर करेंगे, उसके ऊपर वीडियो भी आ जाएगा। लेकिन अगर 50 बेसिस पॉइंट से ज़्यादा का इंक्रीज आपको देखने को मिलता है तो जो RATE HIKE है वो 5.9% रहेगी, जो तीन साल की हाइक पे आपको आती हुई देखने को मिलेगी। और कह सकते हैं कि एक बहुत बड़ी बाजार के लिए दिक्कत का सबक रहता हुआ देखने को मिलेगा। काफ़ी लोग कह रहे हैं कि देखिए 50 is the new normal for the central banks, but अगर इससे कम किया जाता है तो बाजार के लिए बेहद अच्छी बात है, क्योंकि यूएस फेड ने जिस प्रकार से 75 बेसिस पॉइंट अभी बढ़ाया है वो अपने आप में देखिए एक बहुत बड़ा कंसर्न पहले से ही मार्केट्स के लिए बना हुआ है। अब हमारी करेंसी के ऊपर बात करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। जो यूएस डॉलर है दोस्तों ऑलमोस्ट 82 के लगभग पहुँचता हुआ देखने को मिल गया है, राइट। यहाँ पे कल जो बातें आती हुई देखने को मिलेगी शक्तिकांत दास सर की तरफ से डॉलर के ऊपर, बिकॉज डॉलर डेफिनेटली दोस्तों वीक होता हुआ देखने को मिला है, हमारा इंडियन रुपी वीक होता हुआ देखने को मिला है। बट ये है कि बाकी जो करेंसीज है वहाँ से अभी भी हमारा जो रुपी है वो आउट परफॉर्मर है, इसमें कोई डाउट नहीं है। डॉलर लगातार स्ट्रांग होता हुआ देखने को मिला है, लेकिन हमारी करेंसी अगर आप देखेंगे बाकी करेंसी के कंपैरिजन में तो आउट परफॉर्म करती हुई देखने को मिली है। अगर यहाँ पे दोस्तों थोड़ा बहुत आ, कह सकते हैं कि बाजार के पक्ष में आपको फैसला आता हुआ देखने को मिल गया, यानी RATE HIKE आती हुई देखने को मिल गई, तो बहुत चांसेस है कि वापस आपको जो डॉलर है वो 81 के नीचे, मोस्ट प्रोबेबली 80 के नीचे भी आता हुआ देखने को मिल जाए, फिर 80 तक हो जाए, तो वो हमेशा देखिए मार्केट्स के लिए अच्छा रहेगा। रुपी स्ट्रांग है तो मार्केट्स भी स्ट्रांग रहते हुए देखने को मिलेंगे। ये ज़रूर है कि दोस्तों जीडीपी का अब जो ग्रोथ फोरकास्ट है वो डेफिनेटली अब आपको नीचे होता हुआ देखने को मिलेगा। ये माना जा रहा है कि जो जीडीपी का ग्रोथ फोरकास्ट है, जो सीपीआई का फोरकास्ट है, वो बेसिकली अनचेंज रहते हुए देखने को मिलेंगे, लेकिन कुछ चांसेस है कि यहाँ पे जो गाइडेंस है उसको थोड़ा सा अभी डाउनवर्ड्स कर दिया जाए। ये सबसे बड़ी चीज़ होती हुई देखने को मिलेगी, क्योंकि लगातार ये बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है, इसमें कोई डाउट नहीं है। H one F Y twenty three में दोस्तों जो मॉडेस्ट फिफ्टीन बेसिस पॉइंट का RATE HIKE है वो आपको होता हुआ देखने को मिला था, लेकिन अभी भी जो इन्फ्लेशन है, जो महँगाई है, वो अब दोस्तों लगातार दिक्कत दे रही है। जो मंदी की बात होती है, जो रिसेशन की बात होती है, वो साफ-साफ नज़र भी आती हुई देखने को मिल रही है। इसीलिए आपको देखने को मिलेगा यूएस के मार्केट्स आपको 52 वीक लोस पे ट्रेड करते हुए देखने को मिल रहे हैं। 52 वीक लोस पे ट्रेड करने का मतलब आप समझ लीजिए, यूएस जो सबसे स्ट्रॉन्ग इकोनॉमी माना जाता है वो आपको अभी सबसे बुरे दौर से गुजरता हुआ देखने को मिल रहा है, राइट। तो ये अपने आप में बाजार की दिक्कत आपको देखने को मिल रही है। बाजार कह सकते हैं कि इन चीज़ों से काफ़ी ज़्यादा आपको ख़राब रहता हुआ देखने को मिलता है, जो हुआ भी है। लेकिन अब इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर जो निकल के आती है कि इस बाज़ार में आखिर करना क्या चाहिए।
तो दोस्तों ये ज़रूर है कि बाज़ार में भी दिक्कतें हैं, इसको कोई भी डिनाई नहीं कर सकता कि आपको कहते हैं कि नहीं बाज़ार में चीज़ सब सही है, बाज़ार में बहुत बढ़िया तेज़ी बनती हुई देखने को मिलेगी, बाज़ार यहाँ से बहुत ऊँचे जाते हुए देखने को मिलेंगे, ऐसा नहीं कह सकता कोई भी। बिकॉज जो लगातार दोस्तों यूएस मार्केट्स में आपको दिक्कतें आती हुई देखने को मिल रही है, फेड की तरफ से जो हैवी टाइटनिंग की जा रही है, ये अपने आप में एक कंसर्न है। सी यहाँ पर आप स्टॉक्स डेफिनेटली पिक अब आपको करना पड़ेगा। सबसे पहली बात तो ये है कि अभी वो वाला टाइम तो है नहीं कि आप कोई सा भी स्टॉक पिक कर ले और वो ऊपर चल जाए, नहीं, ऐसा नहीं होगा। सी अच्छी अच्छी कंपनीज को अभी लेके रखिए, आप मान के चलिए आने वाले दो से ढाई सालों के अंदर आपको बाज़ार में जो ये मंदी दिख रही है उसका कोई नामो निशान रहता हुआ देखने को नहीं मिलेगा। टू बी प्रिसाइज, बाज़ार के अंदर जो तेज़ी आपको आती हुई देखने को मिलेगी वो किस बेसिस पे आती हुई देखने को मिलेगी, उसका साफ यही है कि मार्केट्स जो है वो हमेशा दोस्तों आज की सोच के ज़रूर चलेगा, लेकिन वो आगे की सोच के भी चलता है। आज पे तो रिएक्शन दे ही रहा है मार्केट्स, लेकिन आगे के सोच के भी चलेगा। तो ये आप मान के चलिए कि आने वाले समय के अंदर जो इन्फ्लेशन है वो कम होके रहेगा। आरबीआई मेजर क्यों कर रही है, देखिए आरबीआई क्यों इतना यहाँ पे आपको RATE HIKE करती हुई देखने को मिल रही है, फेड क्यों RATE HIKE करती हुई देखने को मिल रही है, ताकि आगे चल के कंसर्न्स जो है वो ना हो, राइट। तो यही दोस्तों हमेशा आपको देखना पड़ेगा कि आज चलिए बाज़ार के अंदर अच्छा समय नहीं है जो आपको रिटर्न्स दे पा रहा है, लेकिन ये समझ लीजिए कि यही सबसे अच्छा समय है स्टॉक पिकिंग का। जो शेयर आप पहले उन लेवल्स पर लेना चाहते थे जैसे कि फिफ्टी परसेंट डाउन, वो आज आपको मिलते हुए देखने को मिल रहे हैं। बहुत सारे स्टॉक्स हैं जो काफ़ी गिर चुके हैं, राइट। अच्छी अच्छी कंपनीज हैं, इन्फोसिस, विप्रो, टीसीएस, जो हमेशा दोस्तों अच्छी कंपनी मानी जाती है, लेकिन अभी डेफिनेटली अपने सबसे बुरे समय से आपको जाती हुई देखने को मिल रही है। तो याद रखिएगा यही तो अपॉर्चुनिटी होती है। तो यही बात है कि आपको समझना पड़ेगा कि अच्छी कंपनीज को पिक करिए जो, जो आपको पैसा आज नहीं लेकिन आने वाले एक से दो साल या फिर तीन साल के अंदर बड़ा पैसा कमा के देगी। हमेशा बिग पिक्चर पे जाइए, स्मॉल पिक्चर क्या है। आज आपको देखिए ऊपर नीचे बाजार देखने को मिल रहा है, इसमें कोई डाउट नहीं है। बाजार का तो ये हमेशा नेचर रहा है कि ऊपर नीचे तो होगा, कभी काफ़ी ज़्यादा ऊपर हो जाएगा, कभी काफ़ी ज़्यादा नीचे हो जाएगा। तो यही है, बाजार अभी आपको सोलह हज़ार आठ सौ अट्ठारह पे दिख रहा है, लेकिन आने वाले तीन साल के अंदर भी हम थोड़ी सोलह हज़ार आठ सौ पे टिके रहेंगे, नहीं। आने वाले तीन सालों के अंदर ग्रोथ होगी, मार्केट बढ़ेगा, इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, तो ऐसा तो है नहीं कि आपका पैसा भी रुकता हुआ देखने को मिलेगा, पैसा भी बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा। तो ये हमेशा आपको समझना है कि चीज़ें जो है वो आपको ज़रूर आज ख़राब होती हुई देखने को मिल रही है, बट ऐसा नहीं कि हमेशा ख़राब रहती हुई देखने को मिलेगी। तो अच्छे स्टॉक्स को पिक करिए। कल का दिन बेहद इंपॉर्टेंट है। कल आपको बाज़ार की एक रेंज बता देता हूँ कि बाज़ार नीचे में आपको सोलह हज़ार सात सौ पचास से लेकर सोलह हज़ार पाँच सौ तक की जाने की क्षमता रखता है नीचे में। और अगर बाज़ार के रुख में फैसला आ गया तो बाज़ार में सोलह हज़ार का जो सत्रह हज़ार का लेवल है, बेसिकली रजिस्टेंस है सत्रह हज़ार पचास का, वो जैसे ही क्रॉस हुआ आप मान के चलिए बाजार के अंदर आपको कल बड़ा तेज़ी आती हुई देखने को मिलेगी और बाजार में कल ऊपर की रेंज होगी सत्रह हज़ार से लगाकर सत्रह हज़ार दो सौ पचास की। तो ये रेंज है जिसके अंदर मुझे लगता है कि बाजार में कल आपको ट्रेड होता हुआ देखने को मिलना चाहिए। टू बी प्रिसाइज बहुत बड़ा सरप्राइज मिलने की अनुमान नहीं है, पैंतीस से पचास बेसिस पॉइंट का ही RATE HIKE जो है वो होता हुआ देखने को मिलेगा। इसी के ऊपर बाहर की चलिए बाजार की जो है आपको फोकस रहता हुआ देखने को मिलेगा। अगर इससे ऊपर हो गया कुछ तो डेफिनेटली दिक्कतें जो है वो होती हुई देखने को मिलेगी।
तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा। अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से नए जुड़े सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.